नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रिकेट में। इस वीडियो में हम बात करेंगे आरपीएससी सेकंड ग्रेड और फ़र्स्ट ग्रेड के मैथ के कोर्स के बारे में। आप सबके कमेंट आ रहे थे, चाहे यूट्यूब के ऊपर बात करें या फिर टेलीग्राम चैनल के ऊपर, कि हमको कोर्स है वो कैसे लेना है, स्क्रीनशॉट कहाँ पे भेजना है, वीडियो हम कितनी बार देख सकते हैं, क्योंकि वीडियो को कितनी बार देखने वाला रेट के अंदर नहीं था तो काफ़ी लोगों को पता नहीं है। लेकिन जैसे ही सेकंड ग्रेड की बारी आई, वीडियो के ऊपर लिमिटेड है वो लगा दिया कि आप चार बार देख सकते हैं, पाँच बार देख सकते हैं, दस बार देख सकते हैं। तो ये एक नई चीज़ है, इसके ऊपर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हमारा जो कोर्स है उसमें आप वीडियो कितनी बार देख सकते हैं, टोटल जानकारी आपको दी जाएगी। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखें, आपको जो कोर्स मिल रहा है वो आपकी टोटल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिल जाएगी। तो आप कमेंट करने से ज़्यादा ये वीडियो देखें ताकि आपको हर एक चीज़ का पता वो लग जाएगा। वीडियो देखने से ही आपको कमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि आपको मिलेगा क्या क्या। तो ओल्ड बुक का ये कोर्स है दोस्तों। ओल्ड बुक कौन सी, जो कक्षा ग्यारह के अंदर चार बुक चलती थी और ट्वेल्थ कक्षा में भी चार बुक चलती थी, दोनों में चार चार बुक चलती थी 2010-11 सेशन तक। तो ये बुक हम कर रहे हैं। इसमें भी अलजेब्रा वाली बुक है वो कंप्लीट हो चुकी है, लगभग एक लास्ट टॉपिक है वो चल रहा है, दो या तीन दिन के अंदर कंप्लीट है, ये बुक हो जाएगी। अब जिसको आज मान लीजिए कोर्स ले रहा है तो उनको भी ये बुक है वो लिंक है वो डायरेक्ट भेज दिए जाएँगे। ऐसा नहीं है कि अभी जो कोर्स लेगा उसको ये बुक नहीं मिलेगी, कंप्लीट कोर्स है वो मिलेगा। ठीक है, चाहे आप आज ज्वाइन करें, चाहे कल ज्वाइन करें या परसों ज्वाइन करें। अब हम बात करते हैं इसके अलावा जैसे सेकंड ग्रेड की एग्जाम दे रहे हैं तो आपके लगभग अस्सी परसेंट आते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। स्कूल वाला जो सिलेबस है उसके अस्सी परसेंट आपके इन दो मतलब आठ बुक है उनसे आएंगे। और फर्स्ट ग्रेड की अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो इन बुक से पचपन परसेंट आते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। और फर्स्ट ग्रेड के अंदर एक बुक है वो सिलेबस के अंदर नहीं है, आपकी ट्रिग्नोमेट्री वाली वो सेकंड ग्रेड के अंदर ही सिलेबस में, फर्स्ट ग्रेड में नहीं है, इसलिए फर्स्ट ग्रेड की फीस है वो कम होगी सेकंड ग्रेड की बजाय। अब हम बात करते हैं कि इससे बेहतर कुछ नहीं, ये लिखने का मतलब वो क्या है। इसका मतलब ये है दोस्तों, जैसे हमने अलजेब्रा वाली बुक की है, अब जिसने कोर्स ले रखा है उसको तो पता है, इसके अलावा भी जो टेलीग्राम चैनल के ऊपर जुड़ा है उसको भी पता है, और यूट्यूब के ऊपर अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो आप कम्युनिटी पोस्ट के अंदर जाके देख सकते हैं। मैंने वहाँ पर भी मतलब सूचना देने का ये प्रयास किया था कि आपके बुक के अंदर ऐसे के ऐसे प्रश्न आपके पेपर के अंदर ऐसे कैसे मिले हैं। अलजेब्रा वाली बुक मैंने पढ़ाई है इसलिए पता है, और जैसे जैसे हम आगे बुक पढ़ते जाएंगे उसके क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आए हुए मैं आपको भेजता रहूँगा कि ये देखिए यहाँ पे ये प्रश्न है, तो आपको इधर उधर से मान लीजिए आप इधर उधर से 10 से 15 परसेंट पढ़ते हैं और आपकी एग्जाम के लायक उसमें से एक परसेंट ही है, तो आपने जो एक्स्ट्रा आठ या नौ परसेंट किए हैं इसकी जगह आप जो एक परसेंट आ रहा है उसी हिसाब से अगर दस परसेंट करते तो ये परसेंट आपका गलत नहीं होता और इसमें टाइम भी कम लगता। बजाय ये दस पंद्रह तरीके जो आप इधर उधर से करते हैं ये आपको नहीं करना चाहिए। आपने रिट के अंदर भी देखा होगा, और अभी आप अगर गलती कर रहे हैं तो आपसे बड़ा मूर्ख वो कोई नहीं है। तो अभी आपको मेरे हिसाब से 80 परसेंट बुक के पर्सन हैं वो आते हैं। और ये मैं कोई हवा में बात नहीं कर रहा कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तभी बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है। मैंने साफ साफ टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी बोला और यहाँ पर भी आपको मैं बता दूंगा कि आपको कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये बुक आप ज़रूर पढ़ें, ऐसी गलती आप ना करें। अगर आपने रीट के अंदर गलती की है तो आप ये गलती दोहराएं नहीं। लगभग अस्सी परसेंट प्रश्न आते हैं और मैंने टोटल पूरे कम्युनिटी पोस्ट के अंदर और मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर दोनों के अंदर डाले हैं। लगभग सोलह नंबर का, सॉरी सोलह परसेंट हम कवर कर चुके हैं सिलेबस का। उसमें से सभी प्रश्न, मतलब एक भी ऐसा प्रश्न नहीं है जो आप अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे ये बुक करने के बाद। और ऐसा हवा में नहीं बोल रहा, मैंने पढ़ाया है, पूरी अलजेब्रा वाली बुक हुई है, उसमें सोलह प्रश्न अभी तक आते हैं। और सभी जो प्रश्न आपकी एग्जाम में आए हुए दो हज़ार अठारह वाले में, वो कंप्लीट प्रश्न आप कर कर सकते हैं। तो अस्सी परसेंट में कम बोल रहा हूँ, लेकिन हो सकता है कि मान लीजिए दो हज़ार इक्कीस में दो चार परसेंट इधर उधर हो जाएँ, तब भी आपको अस्सी परसेंट प्रश्न इन बुक में से मिल जाएंगे। और अभी तक तो ऐसा कोई बंदा आया नहीं है कि मैथ का पेपर है वो अस्सी परसेंट अटैम्प्ट कर दे। तो आपके लिए बहुत ही शानदार ये मैटर रहने वाला है। कम पढ़ें लेकिन इतनी बार पढ़ें कि इसमें से जो प्रश्न आए वो आपका गलत नहीं होना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि इस कोर्स में और दूसरे कोर्स में अंतर क्या है और फ़ायदेमंद ये क्यों है। तो दोस्तों इसका सबसे बड़ा एक तो ये है कि इसमें आपको नियमितता वो बनी रहेगी। ऐसा नहीं है कि आज वीडियो डाल दिया, अभी दस दिन है वो ऐप वो क्रैश कर जाएगा, फिर मतलब आपको कोई वीडियो है वो नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं होगा। डेली वीडियो मिलता है, एक संडे की छुट्टी रहती है, वो भी अगर हमारा कोर्स नहीं हुआ, ऐसा लगे कि मान लीजिए कि पंद्रह मार्च मैंने लास्ट डेट है वो दी है और पंद्रह मार्च भी पंद्रह दिन भी मैं एडवांस बोल रहा हूँ, लगभग कोशिश ये है कि आपको फरवरी के लास्ट तक सभी आठ बुक वो मिल जाएँ। तो हम अगर नहीं होता दिखेगा तो हम संडे को भी क्लास लगेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको मान लीजिए कि फरवरी के अंदर हर दिन वो चार चार पाँच पाँच वीडियो मिल जाएँ और जनवरी तक हम एक वीडियो में काम चलाते रहें, ऐसा नहीं होगा। आपको मतलब इसी प्रकार से कोर्स वो दिया जाएगा कि आपके ज़्यादा ना हो और आप आराम से वो हर दिन पढ़ सकें। तो अभी हम सिर्फ एक वीडियो में चल रहे हैं, अगर ऐसा लगेगा कि कोर्स नहीं होगा तो हम दो वीडियो कर देंगे, लेकिन दो से ज़्यादा वीडियो करने की शायद मेरे हिसाब से ज़रूरत है वो नहीं होगी। तो नियमितता बनाने के लिए आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए आपका बेसिक है वो बहुत कमज़ोर है, आपने मैथ्स है वो क्योंकि जो इलेवंथ और ट्वेल्थ वाली मैथ है वो आती नहीं है, अगर आप सेकंड ग्रेड या फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी नहीं करते हैं तो ये मैथ है वो आपके नहीं आती है। किसी भी कंपटीशन एग्जाम में लगभग टेंथ तक की मैथ ही आपको पढ़नी पड़ती है। तो ये आपके लिए नया है और काफ़ी दिन बाद आप पढ़ रहे हैं तो आपके लिए एकदम से नया है ना, क्योंकि वापस से रिकॉल वो करना पड़ेगा। तो हम एकदम से बेसिक से कर रहे हैं, इससे बेसिक तो कुछ हो नहीं सकता क्योंकि इलेवंथ वाली बुक पढ़ रहे हैं। जो एक पंद्रह साल का बच्चा पढ़ता है वो आप पढ़ रहे हैं बीस या बाईस साल की उम्र में, तो आपके लिए बहुत ही आसान ये रहने वाली है क्योंकि आपने बीएससी किया है, बीएड किया है, हो सकता है आपने एमएससी भी किया हो, तो आपके लिए बहुत ही आसान ये बुक रहने वाले हैं। और इन्हीं बुक में से प्रश्न आते हैं, आपको मतलब और जगह जाने की ज़रूरत नहीं है। इन्हीं बुक में से मान लीजिए प्रश्न आते हैं, लगभग दस से बारह प्रश्न तो ऐसे के ऐसे मिले, मतलब जिसमें संख्या भी चेंज नहीं है और प्रश्न की लैंग्वेज भी चेंज नहीं है। और मान लीजिए आपने तीन या चार या पाँच बार रिविजन कर लिया इन बुक का, तो आपके आंसर भी याद हो जाएंगे। और ऐसे ही मान लीजिए आप पूरे जो अस्सी परसेंट आपके आने वाले हैं और आपको पंद्रह या बीस परसेंट ऐसे मिल जाएँ जिनके आंसर भी आपके याद हों, तो आप ये सोचिए आंसर याद होंगे तो उनको टिक करने में मात्र एक मिनट में आप पंद्रह आंसर है वो टिक कर देंगे, तो आप औरों से लगभग दस या पंद्रह क्वेश्चन आगे हो जाएंगे। और ज़्यादा अटेम्प्ट करेंगे तो आपका सिलेक्शन है वो दोस्तों सिलेक्शन नहीं, आप टॉपर्स होंगे। तो ये फ़ायदेमंद है, एक चीज़ नियमितता बनी रहेगी, बेसिक से कर रहे हैं, ये दूसरी चीज़ है वो फ़ायदेमंद है। तीसरा, आपको अनाप शनाप पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है मतलब आपके सिलेबस में तो आ रहा है ये चीज़ें, और आपको कोचिंगों में क्या पढ़ाया जाता है, इतनी सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं जिसका आपसे कोई तुक है नहीं। मतलब आप सेकंड ग्रेड की एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपकी आ रहा है इतनी सी चीज़ें और आपको पढ़ाया जा रहा है इतना सारा, तो आपके कोई मतलब की चीज़ है नहीं, आपको उतना ही पढ़ना चाहिए। और ये है मान लीजिए इतना सारा पढ़ेंगे, ये एक बार पढ़ेंगे और इतना सारा आप ये इतना सा पढ़ेंगे तो आप इसको मतलब इतना कवर करेंगे इतनी देर में तो ये पाँच बार कर देंगे, इनका रिवीजन भी पाँच बार हो जाएगा। तो आपको सिर्फ इतना ही पढ़ना, तो आप इतना ज़्यादा पढ़ने की आपको ज़रूरत है नहीं। जैसे एस आर सी मान लीजिए, कोई भी गाइड मान लीजिए अच्छी आती है, लेकिन आपको आई I T नहीं करनी है, आपको सेकंड ग्रेड के अंदर या फ़र्स्ट ग्रेड के अंदर सिलेक्शन लेना है, इसलिए फ़ायदेमंद है। ऐसा नहीं बोल रहा कि एस आर सी नहीं करनी है आपको, फ़ायदेमंद तो है, लेकिन अभी आपके पास अगर बेसिक कमज़ोर है तो आपको ये बुक पढ़नी चाहिए। मान लीजिए आपके पास टाइम रहता है, जैसे अप्रैल के अंदर आपकी एग्जाम हो जाए तो एस आर सैनी से पढ़ेंगे तो तीन टॉपिक होंगे, और अगर आप इस बुक से पढ़ेंगे तो हो सकता है आपका कंप्लीट कोर्स हो जाए। और उसके बाद मान लीजिए कि एग्जाम हो वो अप्रैल के अंदर नहीं हो, मई के अंदर हो या जून के अंदर हो, जून से आगे जाने वाला एग्जाम बिल्कुल नहीं है, जून से पहले पहले आपकी एग्जाम हो जाएगी। तो जून आप लास्ट मान सकते हैं, अप्रैल आप फर्स्ट मान सकते हैं। अप्रैल से पहले होने के चांसेस भी कम है, लेकिन अप्रैल से जून के बीच आपकी एग्जाम कभी भी हो सकती है। तो आपके पास अगर टाइम हो तो आप एस आर से निकल लें, अगर टाइम नहीं हो तो कम से कम इतना तो पढ़ें कि सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि सबसे पहले आपको सिलेक्शन की सोचनी है। सिलेक्शन जब होने लगेगा तो फिर टॉपर्स भी आप ही होंगे, क्योंकि टॉपर हैं वो पहले टॉपर बनने की नहीं सोचते हैं। अब हम बात करते हैं कोर्स आपको लेना कैसे है। तो ये देखिए फीस सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा। ये देखिए कोई ऐप नहीं है, साफ साफ लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी समझ नहीं पाते हैं आप। कोई ऐप नहीं है, वीडियो का लिंक आपको ईमेल आईडी के ऊपर मिलेगा, जिससे आप वीडियो कितनी भी बार देख सकते हैं। साफ साफ लिखा हुआ है, कोई इसमें ऐसा नहीं है कि आप दो बार देख सकते हैं, पांच बार देख सकते हैं। आपकी जितनी इच्छा है, सौ बार, दो सौ बार, हज़ार बार, जितनी मतलब जि जिब तक मान लीजिए आपने, मैंने आपको लिंक सेंड कर दिया आपकी ईमेल आईडी पर और आपने वो लिंक डिलीट नहीं किया है, तब तक आप वीडियो देख सकते हैं। आप आज देख सकते हैं, आज के पाँच दिन बाद, दस दिन बाद, सौ दिन बाद, जब तक आपकी ईमेल आईडी सही है और ईमेल आईडी के ऊपर लिंक आपने डिलीट नहीं किया है तब तक आप वीडियो देख सकते हैं और हज़ार बार देख सकते हैं ना। तो ये आप गांठ बांध लें कि वीडियो के ऊपर कोई लिमिट नहीं है, एक बार, दो बार, सौ बार, जितनी भी बार आप देख सकते हैं। और बीच में कोई डिस्टर्बेंस है वो नहीं होता है, एडवर्टाइजमेंट है वो नहीं आएगा, प्राइवेट वीडियो रहते हैं इसलिए इनके ऊपर एडवर्टाइज है वो नहीं आता है। फीस अभी तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है, मतलब अगर आप एक साथ फीस दे रहे हैं तो पैंतीस सौ रुपये प्राइस वो रहेगी। अगर आप एक साथ नहीं दे रहे हैं तो सेकंड ग्रेड के लिए साढ़े चार सौ रुपये पर बुक, इसी हिसाब से आप देखेंगे तो लगभग छत्तीस सौ रुपये आपकी प्राइस अब होगी। एक बुक कंप्लीट हो रही है तो आज आप अगर लें या फिर कल लें, परसों लें तो आपको नौ सौ रुपये वो पे करने पड़ेंगे। पे कहाँ करने हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक वो मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, उसके ऊपर अकाउंट नंबर है, उसके ऊपर फ़ोनपे क्यू आर कोड है, वहाँ से आप पेमेंट है वो कर सकते हैं। एक साथ करें तो तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे है, अगर आप बुक वाइज लें तो आप अभी नौ सौ रुपये देकर कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप फर्स्ट ग्रेड के लिए ले रहे हैं तो एक साथ आपकी फ़ीस है वो तीन हज़ार रुपये रहेगी। और अगर आप बुक वाइज दें तो उसमें आप ये गुना सात कर लें, इतने रुपये आपके लगेंगे, साढ़े चार सौ इंटू सेवन, ठीक है। अब बात करें आगे, आपको इस कोर्स में कंप्लीट स्कूल वाला सिलेबस वो करवाया जाएगा, ये आप पढ़ लें। यहाँ पे आप बहुत हम कमेंट आते हैं कि कॉलेज वाला भी करवाएंगे या नहीं करवाएंगे, तो इस कोर्स के अंदर सिर्फ अभी तक हमने जो मतलब आपसे वादा किया वो सिर्फ स्कूल वाला कोर्स की किया है। बुक के अलावा आपको संजीव पासबुक या सीबीएस पासबुक के अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न भी मिलेंगे। ये भी काफ़ी कमेंट आते हैं कि आप सिर्फ एग्जाम्पल ही करवाएंगे या क्वेश्चन भी करवाएंगे। सभी क्वेश्चन मिलेंगे आपको, टेंशन ना लें। क्वेश्चन के साथ साथ जो अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं, आपने देखा होगा रिट के अंदर काफ़ी प्रश्न है वो सीबीएस संजीव पासबुक है इसमें से आए हैं, तो ये भी आपको मिलेंगे। हर टॉपिक के लगभग 20, 30, 50 प्रश्न है वो इंपॉर्टेंट होते हैं, अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं, जिसमें लगभग 20 या 22 प्रश्न तो ऑप्शन वाले होते हैं, अबसदा होते हैं, जो आपके एग्जाम में आने लायक होते हैं, मतलब तो इन्हीं में से प्रश्न आते हैं। और ये प्रश्न आपको एस आर सैनी में ऐसे कैसे मिलेंगे, जो संजीव पासबुक के जो अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न है वो आपको एस आर सैनी में ऐसे के ऐसे मिलेंगे। अगर कोर्स किसी ने ज्वाइन किया है तो उसको पता है एस आर सैनी अगर उसने देखी है तो ऐसे के ऐसे प्रश्न वहीं मिलेंगे जो संजीव पासबुक में अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आपके एक हज़ार रुपये जो एस आर सैनी बुक के लगते हैं, आप सबको पता है कि लगभग जो ऑनलाइन रेट है वो तो शायद बारह सौ रुपये है और बुक स्टोर से आप लेते हैं तो लगभग नौ सौ या एक हज़ार रुपये तक ये दो बुक है वो मिलती हैं। तो आपकी ये बुक के पैसे हैं वो बच जाएंगे, लगभग पच्चीस सौ रुपये का आपका कोर्स है वो हो जाएगा। अब बात करते हैं कॉलेज सिलेबस की, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि स्कूल से ही प्रश्न पूछे जाएंगे, कॉलेज वाला सिलेबस भी होगा उसमें। तो सेकंड ग्रेड के लिए बोल रहा हूँ, कॉलेज वाले सिलेबस के लिए, फर्स्ट ग्रेड के लिए नहीं बोल रहा। सेकंड ग्रेड के अंदर जो भी आपका सिलेबस है उसके लिए मैंने क्या लिखा है कि जनवरी से कॉलेज सिलेबस शुरू करेंगे, लेकिन कोर्स लेने वालों की स्पेशल छूट रहेगी। अब एग्जाम की डेट को लेकर ये घोषित किया जाएगा कि कोर्स वो कितना करवाना है, क्योंकि दो महीने आपको सिर्फ रिवीजन है वो करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना और ऐसा आपका भी मानना होगा। अब मान लीजिए अप्रैल में आपकी एग्जाम होती है तो आपके पास टाइम है फरवरी तक का सिर्फ, तो जनवरी और फरवरी दो महीने में पूरा कॉलेज वाला सिलेबस हो नहीं सकता, क्योंकि कॉलेज वाला सिलेबस अगर सही से करें तो स्कूल से भी ज़्यादा है। उसमें भी आपकी आठ बुक दे रखी हैं और इन आठ बुक में भी दो तीन बुक तो जो हैं वो दो दो हैं, जैसे अवकलन गणित सेकंड है और समाकलन गणित सेकंड है, इन दो बुक से पाँच परसेंट आते हैं। इसी प्रकार एन ए है और अंतर समीकरण है, इन दोनों बुक से भी पाँच ही परसेंट आते हैं। तो कई हैं वो दो दो बुक दे रखी हैं। अब आप समझदार हैं कि इतना ज़्यादा कोर्स हम दो महीने में तो कर नहीं सकते। इससे अच्छा है जैसे ग्रुप जो थ्योरी है या मैं कहूँ कि अमूर्त बीजगणित है, पाँच परसेंट आते हैं, वो बहुत ही आसान बुक है, वो हम कर सकते हैं। अवकलन गणित और समाकलन गणित में भी जो दो तीन परसेंट एकदम आसान होते हैं वो कर सकते हैं। अवकल समीकरण के भी दो तीन परसेंट हैं बहुत ही आसान होते हैं, वो कर सकते हैं। इष्टतमीकरण के भी दो या तीन परसेंट बहुत आसान है, वो कर सकते हैं। सदिश कलन एकदम आसान है, वो हम पूरी कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे और हम देखें तो जो हमारी बुक है एक एन ए वाली, वो भी हम कर सकते हैं, उसमें भी दो या तीन परसेंट बहुत ही आसान होते हैं। तो हमारा फोकस आपके टाइम के अनुसार रहेगा। अब मान लीजिए एग्जाम अप्रैल में होती है तो आपके जो पंद्रह या बीस टॉपिक है जिसमें से हंड्रेड परसेंट प्रश्न है वो पूछा जाता है, वो टाइम भी कम लगे, वे हम कंप्लीट करेंगे। तो फीस है वो बहुत ही कम रहेगी। आपका जो टोटल प्राइस है, मान लीजिए हमने जो पहले कोर्स रखा था वो इकतीस सौ रुपये में था, तो उनके पाँच हज़ार प्लस वो फीस नहीं जाएगी। कॉलेज वाला सिलेबस की जो प्राइस है वो हमारी दो हज़ार के अंदर अंदर रहेगी। चाहे टोटल फीस हम कुछ भी रखें, आपके लिए इससे कम ही है, वो आपके लिए आपको देनी होगी अगर आप लेते हैं तो। तो आप ये टेंशन में ना रहें कि हमको मतलब यहाँ पे पैंतीस सौ देने पड़ जाएँगे और हमारे कॉलेज वाले भी फिर तीन, दो या तीन हज़ार लग जाएँगे, ऐसा नहीं है। टोटल फीस है वो पाँच हज़ार के अंदर अंदर रहेगी। जिसको लेना है वो अभी सिर्फ अभी सिर्फ इसके ऊपर फोकस ना करें कॉलेज वाले में। अभी मैंने आपको बता दिया, हम सिर्फ इस प्राइस के अंदर सिर्फ आपको स्कूल सिलेबस वो मिलेगा, ठीक है। वो हम पंद्रह मार्च से पहले पहले या फिर फरवरी लास्ट तक आपको मिल जाएगा। अब हम आगे बात करें तो ये देखिए कोर्स जिसने मतलब लिया है तो वो दोस्तों ये देखिए पूरा पढ़ सकते हैं आप। कोर्स लेने के लिए आप रुपए ट्रांसफ़र करके स्क्रीनशॉट ग्रुप पर या मुझे पर्सनल भेज सकते हैं। अकाउंट नंबर और फ़ोनपे क्यूआर कोड नंबर है वो आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पे आपको हर चीज़ वो मिल जाएगी। और जिसने कोर्स ख़रीदा है उसको दोस्तों अलग से प्रैक्टिस के लिए प्रश्न वो भेजे जाते हैं। प्रैक्टिस के लिए प्रश्न कौन से, जो अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न है या जो प्रश्नावली के प्रश्न है, क्योंकि हर एक प्रश्न अगर वीडियो के माध्यम से बताएंगे तो फिर बहुत ज़्यादा वीडियो बनेंगे। इससे अच्छा है कि आपसे जो प्रश्न हों वो आप खुद निकालें, खुद करेंगे तो आपके ज़्यादा है वो याद रहेंगे और ज़्यादा समझ में आएंगे। लेकिन फिर भी कोई डाउट होता है तो आप पर्सनल मुझे पूछ सकते हैं, और जिन्होंने पूछा है उनको मैंने संतुष्ट भी किया है वीडियो के द्वारा, या फिर दूसरे दिन वीडियो जो बनाते हैं उसके अंदर उनका डाउट है वो शामिल कर लिया जाता है। अब हम बात करें कि कितने परसेंट लगभग होते हैं, तो ये देख सकते हैं ये थोड़ी पुरानी जानकारी है, इसमें सिर्फ पाँच ही टॉपिक हैं। वैसे हम बात करें तो हमारे लगभग टॉपिक इन पाँच के अलावा फिर क्रमचय संचय हमने पढ़ लिया और द्विपद में भी हमने पढ़ लिया। अब सिर्फ एक समुच्चय सिद्धांत है वो इस बुक में बचा है, अलजेब्रा वाले में, है ना, ये बुक है वो कंप्लीट हो गई है। तो आप देख सकते हैं लगभग 300 प्लस परसेंट हमने श्रेणी के किए हैं, द्विघात समीकरण के 100 प्लस और अस्मिका के 50 प्लस परसेंट किए हैं। काफ़ी प्रश्न किए हैं, ऐसा नहीं है कि एकदम नाम मात्र के प्रश्न किए हैं, बहुत ज़्यादा मैटर है वो दे रखा है इन बुक में। इस बुक के अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की मेरे अनुसार अभी कोई आवश्यकता वो है नहीं। अगर आपकी एग्ज़ाम आगे होती है, आपके पास टाइम होता है, तब आप इन बुक के अलावा भी मैटर वो पढ़ सकते हैं। अब ऐसा भी नहीं है कि मैं सिर्फ ये बुक ही कराऊँ, बुक के अलावा जो इन बुक में नहीं है और इम्पोर्टेंट है आपकी एग्ज़ाम में आ सकता है, वो मैं सब टॉपिक को इंक्लूड कर रहा हूँ हर दिन। जैसे मान लीजिए हमने पहले द्विघात है वो पढ़ लिया, अब द्विघात में आपकी बुक के हिसाब से हमने पढ़ लिया, फिर एक वीडियो लास्ट में ऐसा बना दिया जिसमें मान लीजिए कि दो तीन चीज़ें जो आपकी बुक में नहीं है और जिनसे प्रश्न वो या तो आया हुआ है या फिर आ सकता है, वो मैंने इंक्लूड है वो किया है। अब जिसने कोर्स लिया उसको पता है, और आपको पता करना है तो आप बुक वाइज या मतलब एक साथ पेमेंट करके ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा ये देखिए पेपर इन्हीं बुक में से बनता है, आप कोर्स लें या ना लें, सिलेक्शन लेना है तो ये बुक ज़रूर पढ़ें, ये मेरी खुद की आप सलाह है वो मान सकते हैं। आपको मतलब सिलेक्शन लेना है तो ये बुक आपको अवश्य पढ़नी है। मैं ये नहीं बोल रहा कि अगर आप कोचिंग के भरोसे बैठे हैं और कोचिंग करेंगे तभी मतलब आपका सिलेक्शन होगा वरना नहीं होगा, ऐसा नहीं बोल रहा। कोचिंग लेंगे, कोचिंग से भी सिलेक्शन हो सकता है, लेकिन आप ये बुक पढ़ेंगे तो आपकी जो सिलेक्शन हो रहा है उसमें आप टॉपर्स भी बन सकते हैं। ये बुक आपको ज़रूर वो पढ़नी चाहिए। इसके अलावा कोचिंग के कितने परसेंट आते हैं वो आपने रीट पटवारी एसआई एग्जाम में देख लिया है, ये एकदम बिल्कुल सौ परसेंट सत्य बात है। और अगर आपने तीनों में से कोई भी एग्जाम दिया तो आपको पता भी होगा। कॉलेज में जो मतलब कोचिंगों में जो इतना सारा मैटर वो करवाया जाता है वो आपकी बुक में इतना सा होता है और इतने में से ही प्रश्न आता है, ये आपको बिना मतलब में पढ़ना पड़ता है।
अगर आप ये बिना मतलब वाला मैटर ना पढ़ें और इतने ही जो इतना का ही बार बार रिवीजन करें या बार बार पढ़ें तो ये हो सकता है जो आप पूरा मैटर दो बार पढ़ने वाले हों, ये आप दस बार पढ़ चुके हों। और रिवीजन जितनी ज़्यादा बार होगा उतने ही डाउट कम होते जाएंगे और उतने ही ज़्यादा परसेंट अटैम्प्ट होंगे और जो पर्सन आप अटैम्प्ट करेंगे वो सही होने की गारंटी भी नाइन्टी नाइन परसेंट होगी। क्योंकि जो गलत होता है वो कन्फ्यूजन में गलत होता है और कन्फ्यूजन तभी होता है जब आप रिविजन ना करें। तो कोचिंगों के भरोसे ना रहें, बार बार कह रहा हूँ सिलेक्शन लेना है तो बुक आप ज़रूर पढ़ें, ये बुक पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन वो हंड्रेड परसेंट होगा, हंड्रेड परसेंट होगा अगर आप बुक पढ़ेंगे तो, है ना। और कोचिंगों के भरोसे बैठे रहे तो जो रिट के अंदर आपको हुआ है वो दोस्तों इस बार भी हो सकता है, ये कोई बड़ी बात है नहीं। अब दोस्तों ये पूरी बात मैंने अपने कोर्स से रिलेटेड है वो बता दी है। अब जिसको लेना है उसको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का मिलेगा, वहाँ पे आपको अकाउंट नंबर मिल जाएंगे, वहाँ पे आपको फ़ोन पे क्यू आर कोड मिल जाएगा, वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। और आपको ज्वाइन होना है तो आज ही ज्वाइन हो, क्योंकि लेट ना करें। एक बुक हमारी हो चुकी है ऑलरेडी, आप औरों से बीस परसेंट लेट हो, ऑलरेडी आप बीस परसेंट लेट हो, मतलब चालीस नंबर वो आपसे आगे हैं। तो आप ये देखिए अगर आप और देर करेंगे तो वो आपसे पाँच या दस दिन के अंदर तीस नंबर आगे हो जाएंगे। और फिर अगर आप एक महीना ऐसे ही और निकाल देंगे, जैसे दो महीने गए हैं रिट की एग्जाम के बाद, ऐसे ही मान लीजिए अगर एक महीना और निकल जाता है तो वो आपसे चालीस नंबर आगे हो, मतलब चालीस परसेंट आगे हो जाएंगे। आधा सिलेबस हम कर चुके।